कि अलक करने का दम होता नहीं है लोगों के अंदर तो यह तो मैं भी भाग रहा हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है ये करके बट अगर एक्चल में आपको एक धंकी लाइफ चाहिए तो ऐसी सोच चाहिए जिस सोच की मैं बात कर रहा हूँ प्लीज है वसी एक बहुत बड़ी बात आपको यहां पर बताता हूँ अगर आप genuinely कुछ ऐसा कर गए तो तो यह मत समझे ना आप सिर्फ अपने ले कुछ कर रहे हो आप लाखों जो इंडिया में students है या जो और आपके जैसे लोग है जिनको समझ नहीं आ रहा है हम क्या करे उनके लिए एक ऐसा दर्वाजा खोड़ रहे हो जिसके बारे में अभी किसी को पता ही नहीं है यूकि ऐसे ही examples हमको चाहिए actual में society के अंदर ऐसे hero नहीं चाहिए AIR1 समझ गया है उनको hero बनाय जा रहा है newspapers के अंदर उनकी photograph दी जा रहे है जिसको देख देख करके आपके पेरेंट भी चमक रहे हैं कि यह क्या है आपको सपने आ रहे है मेरी भी AIR1 ऐसे hero चाहिए society को यह ऐसे जैसे कि अभी यहाँ पर discussion चल रही है hero तो आप बनी जाओगे तोगि चड़ते सूरज को सलाम है पैसे को सलाम है अगर आप यहाँ से financially successful हुए तो आपकी family में आपके friend circle में आपका example दिया जाएगा बाकी सबको तो अगर आपने race से कुछ अलग किया और फिर आपका example दे रहे हैं इस दुनिया में तो आप एक असली hero हो you are the real hero समझ गए ना आप रास्ते खोड़ रहे हो इस दुनिया के लिए unemployment को employment में convert कर रहे हो अलग-अलग रास्ते खोल करके तो बनना है तो ऐसे बनो समझ गए यह तो conventional पात पर भी है यह वहापर नहीं है वहापर ज़ादा है यहाँ पर failure होने के chances है क्या पहले तो आप मुझे यह समझा दो यह जिसे किसान वाला एक example था farmer वाला यहाँ पर failure का मतलब क्या है fail हो सकते हो चाहो भी तो नहीं हो सकते गए उस बंदे के पास में उसकी थोड़ी बहुत photo photo खीची उससे बात करी यहाँ पर failure है कहाँ उससे जा करके थोड़ी सी उसकी खेतों में से वह वैसी दे देगा आपको सबजी आप उसके पास गए हो तो वैसी दे देंगे दो चर किलो ले जाओ फ्री में तो आप तो वहाँ पर वैसी successful हो गए फ्री में माल आगया आपके दिर में हाँ तो fail होगे कहाँ मैंने अब तक जो भी examples दिये वहाँ पर कितने की investment है एक लाग रुपे की दो लाग की पांच लाग की आपको एंटरेंस को crack करता है वहाँ पर कितने की investment है लाग लाग सच है जूट है 100 भी छोड़ दो 90% इसको समझदारी कहेंगे यह जो पुरी दुनिया आपो कह रही है करने के लाग फिर भी आपो कर रहे हो प्रेशर की वज़े से डर की वज़े से उसको समझदारी वाइनोंने बहुत अच्छा पॉइंट बोलाई है यह चाहती है इसलिए नहीं कि मुझे इसको क्रैक करना है और मुझे सेफटी चाहिए है से क्यूरिती चाहिए क्यूए 90% लोग को यह चाहिए उनको कॉंट्रिब्यूट नहीं करना है सुसाइटी को बट अगर अंदर से आपके आ रहा है कि मुझे मान लो ये officer बनना है इसको crack करके civil services को crack करके और genuinely कुछ change लेकर के आना है society अंदर then hats off to you पट अगर actual में ये है तो अभी आप बोल रहे हो ये है लेकिन actual में कुछ और ही है समझ गए ना actual में ये है कि अगर मैं ये कर गई तो कितना मज़ा आएगा बत्ती बाली गाड़ी मिलेगी समझ गए life set है मेरे को इगर मिलेगा मेरे को इतनी salary मिलेगी उसके बाद में pension भी मिलेगी मेरे घर वाले कितने खुश हो जाएंगे तो अब होगा क्या आप वहां पहुँच भी जाओगे और वहां पहुच करके आपने देखा बड़े अपने सपने पिरोई थे मेरे को ये करता है वो करता है वहां जा करके देखा पूरा system corrupt है आपके उपर भी लोग corrupt है नीचे भी corrupt है अब क्या गरोगे लगाओ दिमाग अगर तो आपका purpose genuinely ये था कि मेरे को बदलाब ले करके आना है तो अब आप बदलोगे उस system को दिमाग लगाओगे कि अब मैं कैसे इसको ठीक करूँ अगर focus ही ये ही था जो सारे घरवाले आपके दिमाग में भर रहे हैं सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी तो क्या होगा, जैसी वो आपको नौकरी मिल जाएगी सक्सेस आपके दिमाग पर चड़ जाएगी और उस नौकरी को खोने का डर आपके ओपर इतना हभी हो जाएगा कि अगर वहाँ पर corruption है और आपने घरवालों से बात भी गरी गरवाले क्या कहेंगे, तो अपने काम से काम राख तो फिर मत करो वो काम As simple as that आपको कटपुतली बनना है, वो ही मैं पूछ रहा हूँ इसको ध्यान से समझना, मैं क्या कह रहा हूँ If you are taking that job of social welfare If that is your motive तैयार होकर के जाना कि यह तो फिर एक लड़ाई है It's not a cake walk कि आवाँ जाओगे और एकदम से आपको सब कुछ अच्छा-च्छा-च्छा होने लग जाएगा या आपके आस-पास में उपर लोग बैठे होंगे, जाओ भला करो दुनिया का ऐसा नहीं होगा दुनिया मरती है, मर जाए हमारी जेब में पैसा आना चाहिए तब अगर आपके अंदर ये वैलियूज होंगी आपकी लाइफ का परपस ही होगा कि मुझे बदलाव लाना है तो आप पहले से ही माइंड मेकप करके गए हो कि मुझे इस एक्जामेनेशन को क्राक करना है, अंदर जाना है इस मशीनरी में फिट हुआ पड़ा है लेकिन हमना काम ढंग से नहीं कर रहा है वो हम लोग के लिए अच्छा है बुरा है बुरा है हम उसको दुआइं देंगे, बदुआइं देंगे तो आपको भी बदुआइं मिलने वाली है इस शर्मिंदगी के साथ जी सकते तो बहुत बड़ी है, जीते रहो शीशे में अपने आपको देखो मैं तो यह हूँ, मैं तो वो हूँ क्या हो, बदुआ मिल रही है, सदा सो करो लोग के आपको सच है यह तो आपको यह होना चाहिए कि मैंने अपनी लाइफ में क्या किया यह नहीं कि क्या अचीव किया अचीव समझ गया न किस वे में नौकरी अचीव करी घर अचीव किया गाड़ी अचीव करी, यह पैसा अचीव किया यह सब कचरा है, कुछ नहीं है मैं इसमें इंट्रेस्टेट हूँ आपने अपनी लाइफ में क्या काम किया जैसे ही वह आप उसमें जाओगे आपकी वो जॉब लगी जो ड्रीम है आपके पेरेंट्स की तो आपको इतना बड़ा हीरो बना दिया जाएगा जिसकी कोई हद नहीं है कहां कहां तक लड़ू बटेंगे आप सोच भी नहीं सकते तो उनकी नजर में क्या हुआ आपकी लाइफ का जो मकसद था वो पूरा हो गया जब यह एक्शुल में कुछ भी नहीं हुआ है अभी आपने किया ही क्या है अभी तो काम शुरू हुआ है और आपको लग रहा है काम खतम हो गया है इसलिए हमारी कंट्री का ऐसा हाल है अब ब्रिंगिंग ही गलत है बैल्यूज ही गलत है हीरो गलत लोगों को बनाए जा रहा है हीरो बनाना चाहिए उसको अगर आप एक गशुल में गए आपने क्या किया चाहिए आप एक जरूरी आप बहुत बड़ा चेंज लेकर के आना है आप एक गशुल के टीचर हो तो आपने ये ठान लिया कि मुझे बाकियों का नहीं पता लेकिन मेरे कॉंटाक में जो बच्चे आएंगे ये 50 बच्चे हैं मेरे कॉंटाक में हर साल ये 50 नहीं बच्चे मेरे कॉंटाक में आएंगे इनकी लाइफ तो मैं बदल दूँगी इनके एक एक के साथ में बैठूँगी और कोशिश करूँगी किसी भी तरह से ही अपने पोटेंशल को पहचान सके और कुछ नहीं तो इनको एप्रिशेट करूँगी वो भी बहुत बड़ी चीज होती है एक बच्चे के लिए अप्रिशेशन से बड़ा कुछ होता नहीं है वो लाइफ को ऐसे चेंज कर देता है स्कूल टाइम में मेरे एक मौरल साइंस की टीचर थी उसने पता नहीं क्या मैं तो ठखावा सा स्टूडेंट था ऐसी उसने बोल गया क्लास के सामने कि संदीब तुम बहुत आगे जाओगे लाइफ मुझे अभी तक याद है आपको भी याद होंगी अपनी ऐसे कोई न कोई टीचर जिसने आपको कुछ अच्छा बोला और वो भी याद होंगी जो मारते थे पीटते थे मैं यह तक सोचता था स्कूल में कि जब मैं निगल जाओगो ना बुझे नो मडर करो तो टीचर भी बहुत बारती थी ने बहुत पिटाई दिए मैंने सोचा था अब असी आती है अपना में सही मैं सोचता था कैसे मारूंगा बहार में जाओगो तो अब आपको देखना है आपको कैसा बनना है इससे होता क्या है हमको अंदर से साटिस्फाक्शन मिलती है यही लाइफ का परपस है और कुछ नहीं है क्लियर हो गया ना तो मैं यह नहीं कहा रहा यह करना है वो करना है परपस मस्ट बी क्लियर परपस मस्ट नॉट बी मनी परपस मस्ट बी सेक्यरिटी परपस मस्ट बी कि मुझे यह पुजिशन चाहिए मुझे यह रैंक चाहिए that must not be the target that must not be the purpose वो purpose ही गलत है purpose must not be job purpose must be कि इस job की थुरू में क्या करने वाली हो और फिर अपना गोल बनाना है और फिर वहाँ पर अपना 100% लगा देना है तम मज़ा आएगा खेले